कैसे याद किया आपने मुझे? मिस्टर नेगी, आप तो जानते हैं कि आज देवधर गांधी कितनी उचाइक तक पहुँच चुका है। लोग कानून और पुलीस से ज्यादा गांधी पर भरोसा करने लग गए हैं। वो कहीं भी जाकर किसी के साथ कुछ भी करता है। देवधर गांधी आज आतंक और देहशत का नाम बन चुका है। जानता हूँ। वो हर मामले में बच जाता है। क्योंकि उसके खिलाफ कोई सबूत ही नहीं मिलते। अरे उसके खिलाफ कोई बोलने को तयार नहीं होता। हमारे क्राइम सेल के इंचारज मिस्टर राठोड हैं। जो आज तक गांधी पर अंकुष लगाने में नाकाम रहे हैं। कंधार आठोड का बंदूक मेरी। क्या मैं जान सकता हूँ। अचानक ये गांधी पर अंकुष्क्यों कसा जा रहा है। वो ऐसा है कि… रहने दीजे उर्मिला जी रहने दीजे। अब असली बात मैं आपको बताओ। गांधी पर आप अंकुष इसलिए लगाना चाहती हैं। क्योंकि उसके हाथ उन अमीरों के गले तक पहुंच चुके हैं। जिनकी डोनेशन के वज़ा से आपकी पार्टी चलती है। फिर, इस काम की क्या होगी मैं आपको शाम तक बता दूँगा। मगर इससे पहले मेरी भी एक बात है। यह उपरेशन मैं अपने तरीके से करूँगा। और उसमें मुझे किसी की दखल अंदाजी पसंद नहीं। इसे रहे हैं मां, क्या है हम लोगा। वूशाय करने जिए पकारशन के मेरेशने, मां तो पिदूखर नहीं? यह नोहीं है। तु आसी बात कर रहे है, मां? क्या घ्लत कर रहे हैं हम लोग? तु आसी बात बाते कर रही है, मां? उसके जैसे सेक्रल बेबस लड़कियों के परिवारों की मदद करना गलत है कानून से खेलने वालों को सबग सिखाना मां वह लोग हमें बद्धाम कर रहे हैं जूटे केसिस बना रहे हैं हम पर मेरे दोस्तों को कुट्त की तरह मारा जा रहा है और तू कह रही है कि शेहर कर जाना है देवधर नहीं मा ये शेहर छोड़कर नहीं जाएंगे हम लोग तो आज ये बात इसलिए कह रहा है न क्यूंकि मैं तेरी सोदेली मा हूँ जानता है इस घर में आने से पहले मुझसे क्या कहा गया था सीता उस घर में एक तीन साल का बच्चा है जिसे संभालने वाला कोई नहीं है मैं इस घर में किसी की बहु या बीवे बनकर नहीं आई थी तेरी मा बनकर आई थी आपकी रिजिस्ट्री आई है कहां सी पॉलिस डिपार्टमेंट से हां मा इसका सेलेक्शन हो गया है जाने देना इसको इंट्रिव्यू के लिए इसकी हिम्मत कैसे हुई दिवाई तू है जो घर से भार जाते वक्त पी पूछ कर जाता है और यह मतलम कि पुलीस में जाने का तुम मना कर दोगी तुझे ग्या लगता है तू अकेले सिस्टम को ठीक कर देगा तू नहीं जाएगा पुलीस में मैंने फैसला कर लिया है कि मैं पुलीस में जाओंगा देखता हूं तुम कैसे रोकती हो मुझे उल्टी बाद माद कर सब्सक्राइब कर देखता है कि अगर यह पुलीस में गया तो पुलीस हमारे घर आएगी रोट्राइब कर देखता है कि अचोचे P यह सबू हो मैं लगजू की तेढ़ा ही था है हो यह सरह अखर शर्मा सना फैस्पी शर्मा तुमारी एड़ुकिशन मेरट में वी यह सर, बरहे एडिफिकेस नहीं कि तुम्हें एक अच्छे स्टूडेंट नहीं बलकि बहुत अच्छे स्पोर्समें भी हो, यू हेट अल्डा ओप्शिन्स, ये पुलीस फोर्स ही क्यों हूँ, मैं पुलीस फोर्स की बहुत रिस्पेक करता हूं सर, और मैं समझता हूं कि समाज में पुलीस की भूमी का बहुत एहम है, अच्छा तुमारे इस डिसीशन पर तुमारे फादर का क्या मेरे फादर नहीं है, सर, मेरे बड़े भाई ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, सर, तुमारे बड़े भाई क्या करते हैं, जी वो रिक्षा चलाते हैं, आइसी, भाई एक रिक्षा चलाने वाला आदमी आपने छोटे भाई को इस तरह पड़ा लेखा कर इस मुकाम पर प बड़े बड़े बाई रिक्षा चलाता है, तो और ज्यादा खुछ होगे, तो आपसे मिलना भी चाते हैं, ठीक है, मैं वने मिलूंगा, लेकिन पहले जाकर मा को ये खुशख़वरी दे, और ये बारे बाई ब्ड़े बुच्छने लगे, और जब मैं उन्हे बताया के मेर जो के मिला... तुम मन लगा के ट्रेडिंग करना जी और घर की फिकर बिलकुल मत करना जी रख रास्ते में काम आएंगे हम पहिया साहिब आपसे कोई देदर सर्मानाम का अथमी मिलने आया है नमस्ते नमस्ते मैं आकाश अर्मा का भाई हूँ आपने मुझे पुलाया था प्लीज सिट डाउन भाई तुम्हारे छोटे भाई ने जब मुझे बताया कि रिक्षा चला चला के किस तरह तुमने मेहनत करके उसे इस मुकाम पर पहुंचाया मैने सूचा मुझे तुमसे जरूर निना चाहिए और मुबारक बाद देना चाहिए आकाश एक बहुती भाके शाली लडगा है जिसे तुम जैसे भाई मिला इसमें तो इसकी अपनी मेहनत औलकन है मैंने तु उसे से नहीं, बिलकुल गलत, अगर तुम्हारा सपोर्ट नहीं होता, तो उसे इस मुकाम पे आने में बहुत तेर लगती। Now, he has been selected. Wish you all the best. Thank you.